हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे Short-circuiting की कि python programming language में Short-circuiting क्या होता है। तो देखिए, Short-circuiting का मतलब क्या होता है। First we write short circuiting. Python programming language में Short-circuiting का मतलब ये होता है कि in short circuiting only as many sub condition as required to find the truth value of the whole condition are evaluated. मतलब क्या हुआ कि only as many sub conditions as required to find the truth table of the whole condition are evaluated. This can lead to some sub conditions not getting evaluated. ठीक है, तो इसमें ज़रूरी नहीं कि कुछ ये भी हो सकता है कि कुछ सब कंडीशन जो है वो इवेलुएट ना हो। We can explain this using an example. जैसे अब मान लीजिए हमने कहा for example A equal to zero, A equal to zero, ठीक है, एंड अब एंड में जो कंडीशन दी हुई है and B is less than 3 और C is less than equal to 5, ठीक है, ये मान लीजिए कंडीशन दी हुई है कि A is equal to 0 and B is less than 3 और C is less than equal to 5। अब इसमें क्या होगा कि इसको हम अगर एक टेबल की फॉर्म में दिखाएंगे कि तो उसमें देखिए, उसमें जो indicate the corresponding sub condition is evaluated, मतलब इसको क्या कीजिए कि जैसे मान लीजिए हमने इसको एक टेबल फॉर्म में दिखाया, ठीक है, अब यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने लिख दिया वैल्यूज, ठीक है, जो वैल्यू हम देते हैं अभी ए बी सी को, यहाँ हमने ए दिया, बी दिया, सी दिया और यहाँ पे हम लिखते हैं ट्रूथ वैल्यू क्या आई, ट्रूथ वैल्यू, ठीक। यहाँ a equal to 0 check करना है, यहाँ b is less than 3 check करना है, यहाँ c is less than equal to 5 check करना है। अब मान लीजिए से हमने कहा तीन चार वैल्यू हम इसको दे के आपको एक्सप्लेन करते हैं कि सपोज कीजिए हमने a को वैल्यू दी, पहले हमने a को वैल्यू दी 0, बी को दिया थ्री और सी को दिया सिक्स। अब इसमें क्या होगा देखिए a equal to zero evaluate करेंगे तो इसको हमने टिक कर दिया yes. B is less than three तो b is less than three को चेक कर करेंगे। देखिए इसमें ये जो इंडिकेट ये दिस साइन, ये जो टिक हम लगा रहे हैं, this indicates that the corresponding sub condition is evaluated. इसका मतलब क्या हुआ कि करस्पॉन्डिंग, जहां पे हम टिक लगा रहे हैं, करस्पॉन्डिंग सब कंडीशन इज इवेलुएटेड, उस सब कंडीशन को हमने इवेलुएट किया है। तो मान लीजिए इक्वल टू जीरो हमने इवेलुएट किया, यस कर दिया, इसको यस कर दिया, इसको यस, ये तीनों हमने चेक किया। जब तीनों हमने चेक किया तो क्या होगा कि b इक्वल टू थ्री ये फॉल्स आ गया, c is less than equal to five ये भी फॉल्स आ गया, तो ये रिजल्ट आ गया फॉल्स। ठीक, अब मान लीजिए हमने दिया a equal to zero, b equal to three और c इक्वल टू हमने दे दिया फाइव। अब इसमें क्या होगा कि फिर हमने तीनों कंडीशन चेक किया और फुलफिल नहीं हुई, फिर हमने लिख दिया फॉल्स। नहीं, a इक्वल टू जीरो, हाँ a इक्वल टू जीरो है, ठीक है, b is less than three या c is less than equal to five, तो अच्छा इसमें और लगा हुआ है यहाँ पे देखिए, तो इसमें ये वाली कंडीशन ट्रू हो गई, c is less than equal to five में c is equal to five true हो गई, तो इसका मतलब यहाँ पे ये फॉल्स की जगह ये हो जाएगा ट्रू, क्योंकि ये ट्रू हो और इन दोनों में से कोई एक ट्रू हो तो ट्रू आ जाएगा। तो ये ट्रू है, ये ट्रू है, तो ट्रू और ट्रू इसका रिजल्टेंट आ जाएगा ट्रू। ट्रू और ट्रू की एंडिंग करेंगे, या ऐसे आप समझ लीजिए वन और वन की एंडिंग करेंगे तो वन आएगा। अब आपने क्या दिया, आपने कहा a equal to zero, b equal to two, c equal to five. अब इसमें क्या होगा कि देखिए a इक्वल टू जीरो तो आप चेक करेंगे, ठीक है, फिर b आपने चेक किया, b is less than three, तो b is less than three है, तो जब ये और ये ट्रू हो गया, अब ये कुछ भी हो फर्क नहीं पड़ना है, तो आपको c वाला चेक करने की ज़रूरत नहीं है, तो ये आपका ट्रू आ जाएगा इतने में ही। फिर आपने मान लीजिए दिया a equal to zero, b equal to two और c इक्वल टू सिक्स, इसमें भी वही चीज़ रहेगी, जब आपके ये और ये ट्रू हो जा रहा है तो इसको चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि आपका जो रिजल्ट आएगा वो ट्रू ही आएगा। तो आप इसको टिक करेंगे, इसको करेंगे, इसकी ज़रूरत नहीं है, तो भी आपको ट्रू आएगा।
ठीक है, तो आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा। तो इसमें क्या होता है, any empty cell indicates that the sub condition is short circuited and therefore not evaluated. तो ये जो एम्प्टी सेल है यहाँ पे, ये जो हमने ये एम्प्टी सेल आया ये वाला या ये वाला, ये जो दोनों एम्प्टी सेल हैं, दीज टू एम्प्टी सेल, ये ये इंडिकेट कर रहे हैं कि ये सब कंडीशन को, इस सब कंडीशन को इवेलुएट नहीं किया गया, मतलब this sub condition has been short circuited, short circuited. ठीक है, यही मतलब होता है Short-circuiting का python programming language में। अब इसमें मान लीजिए इसी में आप एक वो और लेना चाहें से एग्जाम्पल इसी टेबल में, तो सपोज कीजिए इसी टेबल को हमने यहाँ बढ़ा दिया, चूंकि हमने स्किप कर दिए ये, ठीक है। अब यहाँ पे हमने क्या दिया, यहाँ पे हमने एक कंडीशन और दे दी कि मान लीजिए ए इक्वल टू हमने दे दिया यहाँ पे कितना, वन, बी इक्वल टू थ्री और सी इक्वल टू फाइव। अब क्या होगा कि जब आप पहली कंडीशन इवेल्युएट करेंगे ए इक्वल टू ज़ीरो, तो जब यही ट्रू नहीं हुआ तो बाकी ट्रू हो फॉल्स हो कोई फर्क नहीं पड़ना है, क्योंकि एंडिंग होके वो फॉल्स कर देगा। तो यानी कि आप इसमें केवल इसको इवेलुएट करेंगे, इनकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये भी एम्प्टी सेल हो जाएंगे और रिजल्ट आपका फॉल्स आ जाएगा। ठीक, तो इसलिए जितने भी आपके एम्प्टी सेल हैं, ये जो है ये भी एम्प्टी सेल हो गया आपका, ये भी एम्प्टी सेल हो गया, तो ये सब जो है आपके एम्प्टी सेल, ये Short-circuiting कहलाता है। क्लियर? तो इसी को Short-circuiting कहते हैं कि जो जो भी सब कंडीशन है अगर उसको हम इवेलुएट नहीं कर रहे हैं और एम्प्टी सेल आ जा रहा है इस तरह टेबल बनाने में, तो इस तरह की कार्रवाई को Short-circuiting कहते हैं। अब इसमें एक चीज़ जो ध्यान देने वाली है वो ये है कि मान लीजिए अगर आपके पास कंडीशन ऐसी दी हुई है कि सपोज कि जब हमने ए की वैल्यू कोई दी, बी की वैल्यू कोई दी, सी की वैल्यू कोई दी और इन दोनों को इवेलुएट करें, मतलब इसी इसी टॉपिक को आगे लेके चलिए, इसी टेबल को आप या चलिए नीचे बनाते हैं ताकि नहीं कंफ्यूजन ना हो। सपोज कीजिए हमने कहा कि कोई वैल्यू हमने यहाँ पे ए बी सी की ऐसे दी है कि।
ऐसे समझ लीजिए, ए की कोई वैल्यू हमने दी और बी की कोई वैल्यू दी और सी की कोई वैल्यू दी, और इन दोनों कंडीशन को इवेल्युएट किया हमने और रिजल्ट हमारा फॉल्स हो रहा है। ठीक है, अब ये बताइए ये पॉसिबिलिटी है कि नहीं? अगर हमने कहा कि भाई अगर यहाँ एंडिंग है और अगर यही ज़ीरो हो जा रहा है या फॉल्स हो जा रहा है तो वो इधर से कोई फ़र्क नहीं पड़ना, तो फिर इस बी वाली कंडीशन को इवेल्युएट करने की ज़रूरत है कि नहीं है? ठीक, तो you may wonder how such a phenomena affects you, since this seems to be only an optimization and not affecting any output. The output gets affected when subconditions can have side effects. तो देखिए ये केवल एक फिनोमिना आप सोच सकते हैं कि और ज़्यादा ऑप्टिमाइज करने के लिए अपनी टेस्टिंग को, अदरवाइज रिजल्ट में उसका कोई फर्क नहीं पड़ता है। The output gets affected when subconditions can have side effects. अगर सब कंडीशन के कुछ साइड इफेक्ट होंगे तभी आउटपुट इफेक्ट होगा। मतलब, मतलब ये हुआ कि से फॉर एग्जांपल आप मान लीजिए if A B and C are replaced with function calls and each function has a print statement, then the output will depend upon whether the short circuiting happens or not. तो अगर ये चीज़ आपको चाहिए तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा कि मान लीजिए आपने मान लिया कि ए, बी और सी तीनों को आपने रिप्लेस कर दिया किसी फंक्शन कॉल से, और हर फंक्शन में क्या है, एक प्रिंट स्टेटमेंट है। Then the output will depend upon whether the short circuit happens. तब आउटपुट इस पर डिपेंड करेगा कि शॉर्ट सर्किट हुआ है कि नहीं हुआ है। ठीक, अब इसको एग्जाम्पल के साथ हम लोग जो है नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आप कंटिन्यूटी बनाए रखिए, आप रेगुलर रहिए लेक्चर में, आपको जो पूरी programming language बड़े इजीली क्लियर होती जाएगी। और बाई चांस बीच में अगर कोई लेक्चर छूट भी जाता है आपको अटेंड करने से, तो जैसा मैं बोलता हूँ हर लेक्चर में, उस करस्पॉन्डिंग लेक्चर को आप ज़रूर देखें, उसके बाद ही आप जो है करंट लेक्चर पे फोकस करें। तो I hope कि आपको ये Short-circuiting क्या होता है ये क्लियर हो गया होगा। अगर इसके रिगार्डिंग कोई डाउट या कंफ्यूजन है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए, और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.